हाई गाइस बेरा डाम है डॉक्टर प्रिया कॉल और मैं बात करने आई हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टन्ट इंग्रीडियन पर आज हम बात करेंगे कैंफर की यानि की कपूर इसका बेनेफिट हमने बहुत जादा देखा है हम जानते हैं हमारे घर बे कपूर यूज होता है दिदेखा होगा आजकल मार्केट में कुछ ऐसे कपूर के packets आप देखे होंगे इस पर लिखा होता है blessed camphor और रेकी charged camphor तो अगर आप आप ने ऐसा देखा है तो आप ये घर में खुद भी create कर सकते हैं so let's go ahead so kapoor जो आपको market में मिलता है which is again a very natural product and which should be used मतलब मैं तो इसको जरूर advocate करती हूँ kapoor help करता है आपके घर के negativity को clean करने के लिए kapoor help करता है आपके घर में एक peaceful ambience create करने के लिए kapoor also helps in clearing you all the radiation थोड़ा बहुत उसमें भी ये help कर देता है और plus जब हम बात करते है negativity को हटाने करे तो सबसे ज़रा useful तो मुझे लगता है वो ही है आज के टाइम पर दूसरा कपूर को use करने का तरीका क्या रहता है either you can use it in you know जो aroma lamps आपको मिलते हैं जिसमें आप नीचे tea light candle जलाते हैं और उपर कपूर रखते हैं और बाकी दूसरा आजकल कपूर oils भी कपूर blends भी यूज होते हैं which you can you know use on your wrist and then you can go for your work that will help you to stay positive the entire day charge कैसे करना है आपने कपूर का पैकेट खरीद लिया कपूर का पैकेट खरीदने के बाद अपनी पूरी intention उस पर डालनी है universe please clean all the negativity that was there while creating this कपूर यह बहुत ध्यांग से आपने लाइन बोलनी है जब यह कपूर बन रहा था refine हो रहा था packet में जा रहा था तो इसके energies कितने लोगों के हाथ में गई थी so you have to clean the energies while packing कहना है कि जो भी energies इस पे stuck है जो pack होते समय use हुई है वो सारी clear हो जाए and then you can use it अपने घर के entrance पे जरूर aroma lamp में कपूर जलाय करे because कोई भी जो बहार से आता है उसकी energy उसी समय clean हो जाए और वो आपकी घर में एक positive energy के साथ enter करे on that note we will meet next in my next video till then start using कपूर thank you so much